एक सवाल दोस्तों हम सबके मन में है और जो पेंशनर है या पेंशनर थे पहले उनके मन में भी है। वो सवाल ये है कि जिनकी अब Jan aadhaar family KYC से पेंशन बंद हुई है, आखिर उनके साथ सरकार क्या करेगी? क्या उनको पैसा वापस भरना पड़ेगा या फिर उनको पैसा वापस नहीं भरना पड़ेगा? क्योंकि जो गलत तरीके से पेंशन ले रहे थे उनके खिलाफ कुछ न कुछ तो सरकार करेगी, लेकिन क्या अब क्या करेगी सरकार, वो चीज़ें समझने की हम कोशिश करते हैं इस video के अंदर। सबसे पहले मैं दोस्तों बता दूं आपको, जिसकी भी पेंशन family ekyc से रिजेक्ट हुई है या फिर वो कैंसिल हुआ हो इसका एप्लीकेशन, तो उनकी क्या पेंशन सरकार वापस लेगी? तो इसका सरल सा सीधा सा जवाब ये है कि आपकी ये पेंशन हर एक किस्त के जरिए वापस ली जाएगी, रिकवर की जाएगी। ऐसा नहीं है कि सरकार आपसे एक भी पैसा वापस नहीं लेगी लेगी। जैसे आप पेमेंट का स्टेटस देखते हैं, ठीक उसी तरह धीरे-धीरे आपकी ये पेमेंट के जो स्टेटस है वो पेमेंट धीरे-धीरे डिलीट होने लगेगा। यदि आपका एप्लीकेशन है वो कैंसिल हुआ है और जब आप rajssp application के अंदर स्टेटस देखते हैं तो उसके अंदर लिखा आता है भुगतान लौटाने का कारण क्या है, तो उसके अंदर लिखा आता है कि जन आधार कार्ड के अंदर जन्म तिथि जो है वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर नहीं आती है। तो उस हिसाब से हमें ये लगता है कि पेंशन हमसे वापस ले ली जाएगी। और जैसा मैंने आपको बताया कि पेंशन हर एक की एक किस्त के हिसाब से ली जाएगी। जैसे आपका हज़ार रुपये पेंशन आता है तो पहले महीने जैसे पेंशन आपके डाली गई थी उसी तरह आपकी पेंशन वापस डेबिट होती जाएगी आपके अकाउंट से। यदि आपके अकाउंट के अंदर पैसे होंगे तो वो धीरे-धीरे डेबिट होना शुरू हो जाएगी। जैसे आपका पेमेंट जैसे आता है पेंशन, जैसे हर किसी की पेंशन आती है पच्चीस के आसपास आ जाती है पेंशन, पच्चीस या पाँच के आसपास, तो उसी तरीके से पेंशन है वो वापस डेबिट की जाएगी आपके अकाउंट से। ये सत्य है। और यदि दोस्तों आप वापस से उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर आ जाते हैं, वापस से कई लोग रियलिटी में पेंशनर के हकदार है, लेकिन उनके साथ ये गलत हो रहा है क्योंकि आधार कार्ड के अंदर जब आधार कार्ड बनाया गया था उस समय जो उम्र यहाँ पे किसी ने बोली होगी वही लिख दी गई थी।
किसी का पर्ची पत्र है तो पर्ची पत्र में ज़्यादा है बट उसके अंदर नहीं है और रियलिटी में भी ज़्यादा है और उसकी पेंशन बंद हो गई। तब उनको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। उनके लिए मैंने बहुत सारे वीडियोस बना रखे हैं, इस वीडियो में भी बता देता हूँ कि उनको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप अपने पर्ची पत्र के साथ अपना जन्म पर जन्म प्रमाण पत्र बनवा लीजिए। मुश्किल नहीं है जन्म प्रमाण पत्र बनवाना, बहुत आसान है, बना लीजिए। आप रियलिटी में ही आप तहसीलदार के सामने खड़े हो जाइए। जब जन्म प्रमाण पत्र के लिए सिग्नेचर करवाने तहसीलदार के पास जाते हैं, कहिए साहब मैं आपको कितनी एज का लगता हूँ। यदि उनको लगा हाँ भाई रियलिटी में वो है, तो उनका जन्म प्रमाण पत्र बहुत ही आसानी से बन जाएगा। उनके लिए आइडेंटिटी के लिए आप दे सकते हैं परिचय पत्र, क्योंकि परिचय पत्र पहले आया था, उनका यही उपाय है। उसके बाद में आपकी ऑटो डेबिट नहीं होगी, क्योंकि आप नई पेंशन के लिए अप्लाई कर देंगे, क्योंकि वो अकाउंट भी नहीं होगा जन आधार कार्ड के अंदर, और आपको अपना दूसरा अकाउंट ही जोड़ना है। यदि दूसरा नहीं जोड़ते, सेम जोड़ते, तो आप जन्म प्रमाण पत्र बनाइए, आधार कार्ड के अंदर जो जन्म प्रमाण पत्र बनवाते हैं उसके आधार पे अपडेट करवाइए, फिर आधार कार्ड के अंदर अपडेट हो जाएगी, फिर ई के वाई सी को अपडेट कर लीजिए। उसके बाद में जो आपकी पेंशन है वो फिर से शुरू हो जाएगी और आपसे किसी भी प्रकार का पैसा वापस भी नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों शायद आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से पैसे हैं वो रिकवर किए जाते हैं। अब कई लोगों के जो ई के वाई सी से भी बंद नहीं हुई पेंशन, उनकी जो हो रही सत्यापन नहीं हुआ था 2023 के अंदर भी किसी का सत्यापन नहीं हुआ, फिर उनका सत्यापन किसी ने किया भी नहीं था, मतलब ऐसा नहीं था कि पंचायत समिति से किसी ने कर दिया था, उसका सीधा एप्लीकेशन कैंसिल ही कर दिया, या फिर वो पेंडिंग पड़ा है और फिर उसका जो पेमेंट है धीरे धीरे डिलीट होता जा रहा है, ठीक है, क्योंकि उसको उसने सत्यापन नहीं किया इसलिए बंद हो जा रहा है। तो अब दोस्तों जिनका भी पेंशन आ रहा था उनकी बंद हो गई है, तो आपसे पैसा तो सरकार वापस लेगी, ऐसा नहीं है कि बढ़ा के लेगी, जितना आपको दिया है उतना ही लेगी, ना कि आपसे ज़्यादा लेगी। जितना आपको पैसा दिया है सरकार ने उसी प्रकार धीरे धीरे आपसे अकाउंट से लेती रहेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों पेंशन किस तरीके से वापस चालू की जाती है, किसी की बंद हो गई है Jan aadhar केवाईसी की वजह से बंद हो गई है या किसी और कारण से बंद हो गई है, मैंने इसके ऊपर पहले से वीडियोस बना रखे हैं, तो आप उन वीडियोस पे जाके उन वीडियो को देख सकते हैं, प्रॉपर तरीका उन वीडियोस के अंदर बताया है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।